प्रेस दे बेल आइकन फोर आल अपडेट प्रॉम खबरी हिंदुस्तान सूपर स्ट्रेट सलमान खान स्टारर फिर्म रेस्ट्री दुवाधार कमाई कर रही है बॉक्स ओफिस पर इसने चार दिनों में 120 करोड रुपे से अधिका कारोबार कर लिया दुनिया वर के कलेक्शन की बात करें तो यह फिर्म 200 करोड के आंकड़े को पार कर चुकी है आलम यह है कि अलगलग देशों में इसे देखने के लिए दर्शक पहले से टिकेट बुक करा रहे हैं हलांकि पांचवे दिन फिर्म की कमाई में कुछ खास वड़ोतरी देखने को नहीं मिली मंगलवार को फिर्म तकरीबा 9 करोड रुपे की कमाई की सबसे रोचक बात है कि शुरू में फिर्म का मजाग बनाया गया था फैंस और सोशल मीडिया यूजर्स ने इसे कैंसर तक करार दे दिया था फिर्म को रिव्यूस में भी कोई खास रेटिंग नहीं मिली बगर सल्मान के पके फैंस उनकी अदाया की देखने सिनेमा हॉल्स का रुप कर रहे हैं सल्लू की ये फिर्म इद पर रिलीस हुई थी तब इसने 39.17 क्रोड रुपे की कमाई की थी जबकि रविवार को इसने 49.16 क्रोड के आसपास का कारूबर किया था ट्रेट एनलिस्ट तरह नादश ने फिर्म के कलेक्शन से जुड़ा ट्विच किया उन्होंने बताया कि सोमवार तक रेश 3 ने अच्छे कासी कमाई कर ली है बड़े सर्केट्स और सिंगल स्क्रीन्स पर ये अच्छे कमाई कर रही है वहीं एक अन्य अनलिस्ट रमेश बाला बोली कि शुरुवाती चार दिनों में फिर्म में 200 क्रोड रुपे का ग्रॉस बिजनस उनिया भर में किया है